नमस्कार दोस्तों, तो लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक किया था, तो उम्मीद करता है आप लोग का तैयारी चल रहा होगा। जल्दी ही एग्ज़ाम सीजीएल का होने वाला है, तो इसी तरह से तैयारी में लगे रहिए। और मंजिल पाने के लिए हमें सीढ़ियों को चढ़ना पड़ता है, और जब हम सीढ़ी चढ़ते हैं तो जो नीचे का जो सीढ़ी है उसे धकेलना होता है। जब तक आप पीछे वाले सीढ़ी को नहीं धकेलते हैं, पीछे नहीं छोड़ते हैं, हम अपने मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक हमने देखा था, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से हम करेंगे। The sum of present ages of father and son is fifty two years. देखिए फादर और सन का प्रेजेंट एज है फिफ्टी टू ईयर्स, ठीक है। Four year hence the son's age will be one by fourth that of father's. देखिए फोर ईयर हेंस का मतलब, फोर ईयर हेंस का मतलब चार साल के बाद, चार साल के बाद जो है सन्स का जो एज है one by fourth of the father's. देखिए चार साल के बाद इनका एज क्या हो जाएगा, फादर का एज हो जाएगा फोर, एफ प्लस फोर, और सन का एज हो जाएगा एस प्लस फोर। तो ये कह रहा है कि चार साल के बाद the son's age will be one fourth of father. Son का एज जो है फादर का वन फोर्थ है, ये लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमें मिलेगा F minus four S is equal to बारह, ठीक है। तो ये एक इक्वेशन मिला, यहाँ पे एक इक्वेशन हमें यहाँ मिला। तो इन दोनों इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे। तो अगर माइनस करते हैं तो ये एफ से एफ कैंसिल हो जाएगा, फोर एस और एस हो गया फाइव एस, ठीक है। और फिफ्टी टू में से ट्वेल्व गया, आपका बचेगा फोर्टी। तो S is equal to eight. तो एस का वैल्यू हमें क्या मिला, एट मिला, ठीक है। तो what will be the ratio of age of son and father ten year from now. देखिए दस साल के बाद फादर और सन का एज का रेशियो निकालना है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। देखिए सन का एज टेन है तो दस साल के बाद कितना हो जाएगा, ये अठारह हो जाएगा, ठीक है। ये सन का एज हो गया। उसके बाद फादर का एज अगर हमें निकालना है, देखिए सन का एज हमने एट निकाला था प्रेजेंट एज, तो सन का एज अगर एट यहाँ रखेंगे तो फादर का एज हमें मिलेगा फिफ्टी टू माइनस एट, तो ये हो गया फोर्टी फोर, ठीक है। अगर दस साल और आगे बढ़ते हैं तो ये हो जाएगा फिफ्टी फोर। तो फिफ्टी फोर और एटीन, फादर और सन का जो एज का रेशियो है वो है फिफ्टी फोर बाई एटीन। इसे कैंसिल करेंगे तो थ्री रेशियो वन हो गया। So three ratio one is the right answer. आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों आप लोग तैयारी जमकर कीजिए। मैं वादा करता हूं कि मेंस से पहले मैं मेंस के जितने भी टायर टू के जो क्वेश्चन है मैथ के मैं पूरा कर दूंगा, ठीक है। चलिए, तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले मैं रब कर लेता हूँ। चलिए, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 2.4 पे बार लगाया है। यहाँ पे देखिए 2.4 पे ये इस तरह से जो बार लगा है इसका मतलब हमें समझना होगा। इस बार का मतलब होता है कि जब हम इस बार को हटाते हैं तो नीचे नाइन आता है। जैसे कि अगर मान ली, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, उस एग्जांपल से समझिए। अगर 0.423 है ऐसे है तो इसे हम कैसे कन्वर्ट करेंगे फ्रैक्शन में, ये समझिए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इस पॉइंट को हटाते हैं। सबसे पहला पहला हमारा स्टेप होता है रिमूव रिमूव पॉइंट। पॉइंट को हम रिमूव करेंगे। जो सेकेंड स्टेप होता है, जितना बार लगा हुआ है उतना नाइन आपके पास आएगा डिनोमिनेटर में, ठीक है। नंबर ऑफ बार्स डिजिट के जगह पे हम क्या लाएंगे, नाइन को लाएंगे, ठीक है। जैसे कि देखिए, सबसे पहले तो मैंने रिमूव कर दिया तो 423 हो गया। उसके बाद मैंने बोला कि डिनोमिनेटर में नाइन को लाएंगे, जितना बार डिजिट पे लगा होगा ये डिनोमिनेटर में होगा। तो एक डिजिट पे लगा हुआ है बार, इसलिए हम यहाँ पे एक नाइन को यहाँ हम लाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो नॉन बार डिजिट्स हैं वो गिन लेंगे कितना है। सबसे पहले तो जो नॉन बार डिजिट्स है ये यहाँ पे माइनस हो जाएंगे, ये 42 क्या होंगे, माइनस हो जाएंगे, और नीचे जितने भी नॉन बार्स नंबर हैं उस पर उतना जीरो आ जाएंगे। तो चूंकि दो नंबर पे बार नहीं लगा था इसलिए हम यहाँ पे दो जीरो खुद से बैठा देंगे। तो तीन चार चीज़ों को अभी समझना है आपको। थर्ड नंबर है आपका नॉन बार्स जो है वो किसको डिनोट करेंगे, वो जीरो को डिनोट करेंगे, ठीक है। और फोर्थ नंबर में नॉन बार्स जो है न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में क्या होगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। तो ये पांच स्टेप्स, चार स्टेप्स हैं। सबसे पहला स्टेप्स मैंने बताया रिमूव पॉइंट। सबसे पहले तो आप पॉइंट को रिमूव कर दीजिए। पॉइंट को रिमूव करने के बाद नंबर ऑफ बार्स डिजिट के जगह पे हम नाइन लिखेंगे डिनोमिनेटर में। जितना भी बार डिजिट का नंबर है उसके जगह पे हम नाइन लिखेंगे। नंबर ऑफ बार्स जो है उसके जगह पे जीरो लिखेंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे, जीरो। तो वो जीरो कहाँ लिखेंगे, डिनोमिनेटर में ही लिखेंगे। चलिए, उसके बाद नंबर ऑफ बार्स नंबर को सब्ट्रैक्ट करेंगे न्यूमरेटर से।
किससे करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे न्यूमरेटर से। तो चलिए देखिए यहाँ पे हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है 2.4 बार 0.6 इंटू थ्री इंटू 0.16। तो देखिए सबको हम अलग अलग कर लेते हैं। 2 इंटू, देखिए जो पॉइंट में जो आपका रहेगा, जैसे कि मैंने तो यहाँ पे 0 पॉइंट करके बताया था, अगर 2.3 बार है तो उसे हम लिखते हैं 2 प्लस थ्री बाई नाइन, ऐसे लिखते हैं, ठीक है। ये प्लस में हो जाएगा, क्या होगा ये प्लस में, तो इसे प्लस में लिखना है। तो सबसे पहला हमारा है 2.4, 2.4 बार, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, 2 प्लस फोर बाई नाइन। तो ये आपका हो गया कितना, नौ, नाइन टू इंटू टू अठारह चार बाईस, ये बाईस बटा नौ हो गया। उसके बाद फिर है into six bar, into six bar, तो सिक्स बार को अगर कन्वर्ट करिएगा तो यहाँ पे सिक्स बाई नाइन लिख सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया बार के जगह पे नाइन लिखना है, नॉन बार तो इसमें है नहीं तो उससे हमें हमें कोई मतलब नहीं है। तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, ये हो गया two by three into two by three. उसी तरह से थ्री इंटू थ्री, फिर है into zero point one six bar. देखिए जीरो पॉइंट वन सिक्स बार, अभी मैंने आपको बताया था कि जो बार्स होते हैं बार के जगह पे नाइन लिखते हैं और जो नॉन बार्स होते हैं उसके जगह पे जीरो लिखते हैं डिनोमिनेटर में, ठीक है। अभी मैंने यहाँ पे बताया, देखिए डिनोमिनेटर में यहाँ पे नॉन बार्स के जगह पे जीरो और बार्स के जगह पे नाइन, ये दोनों चीज़ याद रखना है। तो यहाँ पे देखिए बार कितने हैं, एक डिजिट पे है। तो सबसे पहले तो हम पॉइंट हटाते हैं, सबसे पहला हमारा ये है पॉइंट हटाएंगे तो 16 माइनस, अब यहाँ पे देख, देख सकते हैं आप, यहाँ पे एक सिक्स पे ही सिर्फ बार लगा हुआ है, तो सिक्स पे बार लगा हुआ है तो सिक्स के जगह पे हम क्या करेंगे, सिक्स को यहाँ छोड़ देंगे, एक माइनस यहाँ करेंगे और बार के लिए मैंने बताया था कि एक पे बार लगा है तो नाइन हो गया और बाकी पे ये एक जीरो आ गया नॉन बार पे। तो इसको हम पंद्रह बाई नाइन्टी लिख सकते हैं, तो वन बाई सिक्स हो जाएगा ये, तो इसके जगह पे क्या हो गया वन बाई सिक्स, तो ये आपका वन पार्ट हो गया। चलिए इस पार्ट को हम सोल्व कर लेते हैं, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और ये आपको बचेगा बाईस, बाईस गुने दो, ये टू से थ्री टाइम्स में काट सकते हैं, तो ये आपका आ गया twenty two by twenty seven. क्या आ गया ट्वेंटी टू बाई ट्वेंटी सेवन, ठीक। तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट आ गया। उसके बाद एक और पार्ट दिया है मल्टीप्लाई और ब्रैकेट में, तो सेकेंड पार्ट को करेक्ट करेंगे हल। तो सेकेंड पार्ट है हमारा जीरो पॉइंट टू सेवन, यहाँ पे देखिए दोनों नंबर पे बार लगा हुआ है जीरो पॉइंट टू सेवन, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ इसे जीरो पॉइंट टू सेवन, इस पे बार लगा है तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट टू सेवन को लिख सकते हैं ट्वेंटी सेवन बाई नाइन्टी नाइन। क्यों? क्योंकि जितने नंबर पे बार लगा हुआ रहेगा उतना हमें नाइन लिखना है, तो ये नाइन हो गया। अब इसे अगर हम कैंसिल करेंगे, थ्री नाइन जो ट्वेंटी सेवन, थर्टी थ्री, थ्री से थ्री बार में, थ्री से अलेवन बार में, थ्री बाई अलेवन हो गया। इसके जगह पे हम क्या लिखेंगे थ्री बाई अलेवन, ऐसे ब्रैकेट है। उसके बाद है आपका इंटू ब्रैकेट में 0.83 डिवाइडेड 0.16, 0.83 डिवाइडेड 0.16, ठीक है। अभी मैं इसे रब कर देता हूँ। देखिए 0.83 डिवाइडेड 0.16, और देख लेते हैं कि बार कहाँ लगा है, एक 3 पे लगा है, एक 6 पे लगा है, एक 3 पे, एक 6 पे। तो ये बिल्कुल आसान है, है ना, ये क्या है, बिल्कुल ही आसान है। तो क्या करेंगे, इसे हम इसे लिख सकते हैं 83 माइनस एट बाई नाइन्टी लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि मैंने बताया कि जो बार होता है उसके जगह पे 9 लिखते हैं और जो नॉन बार है उसके जगह पे हम 0 लिखते हैं। तो 83 माइनस, और जो नॉन बार है उसे ऊपर माइनस भी करते हैं, तो 83 माइनस एट बाई नाइन्टी हो गया, ठीक। तो 83 में से 8 गया तो क्या बचेगा, 5, 75 बाई नाइन्टी। तो 15 से 5 टाइम्स में, 15 से 6 टाइम्स में, तो ये हो गया फाइव बाई सिक्स। क्या हो गया, फाइव बाई सिक्स। तो यहाँ पे हम लिखेंगे फाइव बाई सिक्स डिवाइडेड। अब उसके बाद है 0.16 पे बार। देखिए इस पार्ट को हम सॉल्व कर रहे हैं, तो इसे हम लिख सकते हैं 16 माइनस वन बाई नाइन्टी, तो ये हो गया वन बाई सिक्स। इसके जगह पे क्या लिखेंगे हम, वन बाई सिक्स। अब समझिए ये जो है five by six divided one by six है, तो इसे जब हम मल्टीप्लाई में करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स बाई वन, तो सिक्स सिक्स कैंसिल हो जाएगा, आपका बच गया फिफ्टीन बाई अलेवन। क्या बचा, फिफ्टीन बाई अलेवन, ठीक है। 11 से 2 टाइम्स में, 3 से 5 टाइम्स में, 3 से 9 टाइम्स में, यानी टेन बाई नाइन। तो टेन बाई नाइन का मतलब क्या होता है, टेन बाई नाइन को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए टेन बाई नाइन को हम ऐसे लिख सकते हैं, um, वन प्लस वन बाई नाइन, क्योंकि ये टेन बाई नाइन है, वन प्लस वन बाई नाइन, क्योंकि ये 1 जो है अलग हो जाएगा, 1 क्या होगा, अलग होगा। तो यहाँ पे जब 1 अलग होगा तो वन बाई नाइन को जब आप इस फॉर्म में अगर फिर से चेंज करेंगे तो क्या लिखना होगा यहाँ पे, देखिए यहाँ पे हमें लिखना होगा जी सॉरी 1.1 पे बार। तो 1 पे अगर बार हम यहाँ डालेंगे तो क्या हो जाएगा, वन बाई नाइन हो जाएगा, और पॉइंट वन का मतलब 1 प्लस होता है, मैंने पहले बता दिया। तो इस क्वेश्चन को हम ऐसे सोल्व करेंगे, तो 1.1 पे बार हो गया आपका राइट आंसर, ठीक है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
अभी तो असली मंजिल पाना बाकी है, अभी तो पूरा इम्तिहान बाकी है, अभी तो हमने सिर्फ मुट्ठी भर ज़मीन पा ली है, अभी तो नापना सारा आसमान बाकी है। तो हमें अपने बुलंदों को ऊंचा रखना है और इसी तरह से प्रिपरेशन करना है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए, in triangle A B C the bisector of angle A intersects side B C at D. देखिए ट्रायंगल ए बी सी में ये एक ट्रायंगल ए बी सी है, ऐसे ये ट्रायंगल ए बी सी है। The bisector of angle A intersects side B C. देखिए एंगल ए का बाइसेक्टर बी सी को डी पर, अ, इंटरसेक्ट करता है। If A B is equal to twelve, A C is equal to पंद्रह, ये ए बी ट्वेल्व है, ए सी फिफ्टीन है, ठीक है। क्वेश्चन समझ रहे हैं। Um, B C is equal to eighteen, B C का वैल्यू आपका दिया है eighteen, this value is given eighteen. So we have to find out then the length of B D is what. So we have to find out the length of B D, this value, इस बी डी का वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो मैंने बताया था, अ, ये आपको पता होना चाहिए कि जब कोई भी बाइसेक्टर किसी ट्रायंगल को डिवाइड करता है, एंगल बाइसेक्टर होता है, तो वो उस जो दोनों, दोनों तरफ के जो साइड हैं उसका रेशियो और जिस पार्ट को वो डिवाइड कर रहा है, सामने वाले साइड पे जिसे डिवाइड कर रहा है, वो दोनों का रेशियो इक्वल होता है। मतलब सिंपल भाषा में अगर कहें तो ए बी बटा A C is equal to B D by D C होता है। कब? If A D is angle bisector, angle bisector, A D अगर एंगल बाइसेक्टर हो तभी ये आप लिख सकते हैं A B by A C is equal to B D by D C. तो यहाँ पे ए बी बाई ए सी कितना है, यहाँ पे हम रेशियो निकाल लेंगे ए बी बाई ए सी का, तो ट्वेल्व बाई फिफ्टीन, तो थ्री से फोर टाइम्स में, थ्री से फाइव टाइम्स में, मीन्स ये फोर रेशियो फाइव में होगा, क्योंकि इन दोनों का रेशियो ए बी और ए सी का जो रेशियो है वो फोर रेशियो फाइव है, तो बी डी और डी सी का जो रेशियो होगा वो भी फोर रेशियो फाइव ही होगा, ठीक है। तो जब फोर रेशियो फाइव होगा तो रेशियो नाइन का वैल्यू, रेशियो नाइन का वैल्यू कितना हो गया, एटीन हो गया। तो रेशियो वन का वैल्यू क्या होगा, टू, तो रेशियो फोर का वैल्यू हो गया एट और रेशियो फाइव का वैल्यू हो गया टेन। तो आपको बी डी पूछे या डी सी पूछे, आप कोई भी वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करेंगे।
दोस्तों, किसी लक्ष्य को पाने के लिए आप इतना मेहनत करो कि जिस लक्ष्य को आप पाने का प्रयास कर रहे हो वो खुद आपसे बो-, बोले कि इस पे तो तेरा ही हक है। तो हमें इस कदर मेहनत करनी चाहिए। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अभी दोस्तों टाइम हो रहे हैं 12:58, आप टाइम देख सकते हो, ये 12:58 हो रहा है और इस तरह से मेहनत कर रहे हैं हम आपके लिए और उम्मीद करते हैं कि आप भी साथ-साथ मेहनत कर-, कीजिए और साथ में क्रैक करेंगे। As observed from the top of a lighthouse 120 meter above the sea level, the angle of depression of a ship sailing toward it changes from 30 degree to 60 degree. देखिए इस तरह का क्वेश्चन कभी भी आपको मिले 30 डिग्री से 60 डिग्री चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये जो एंगल है आपका, देखिए ये 30 डिग्री होगा क्योंकि छोटा एंगल है, और ये होगा 60 डिग्री क्योंकि बड़ा एंगल है, ठीक है। उसके बाद and observe from the top of a lighthouse, देखिए ये जो है एक लाइट हाउस है, इसका ऊंचाई है 120√3, ठीक है। इस 120√3 से ये कोई यहाँ से कोई जो है, ये मान के चलिए कि एक बबुआ यहाँ से देख रहा है, ऐसे गिरेगा तो इसका काम हो जाएगा। तो ये बबुआ देख रहा है, यहाँ पे देखता है कि इस पार्ट पे जब जहाज था, यहाँ पे एक जहाज था ऐसे, ठीक है, और ये जहाज इसकी ओर आ रहा था। तो जब यहाँ देखा तो देखा कि 30 डिग्री बना रहा है एंगल जहाज, लेकिन कुछ समय के बाद जहाज यहाँ से आकर के कहाँ पहुँच गया, यहाँ पे। तो उसने कितना डिग्री एंगल बनाया, डिप्रेशन 60 डिग्री। डिप्रेशन का मतलब क्या होता है कि ऊपर से नीचे देखना। जब हम ऊपर से ऐसे नीचे हुलकते हैं, मतलब देखते हैं, तो हम उसे क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है। और जब हम नीचे से ऊपर देखते हैं, जैसे ऐसे देख रहे हैं, जैसे यहाँ से एंगल बन रहा है ऊपर, तो उसे हम बोलेंगे एंगल ऑफ एलिवेशन। तो यहाँ एंगल ऑफ डिप्रेशन की बात कर रहा है, मतलब ये बबुआ जो है ऊपर बैठा हुआ है लाइट हाउस पे, ठीक है। आप देखिए the distance travelled by the ship during the period of the observation, ये कह रहा है कि जिस, जितना समय वो ऑब्जर्व किया, ये डिस्टेंस कितना है, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन जब भी मिले आपको, एक फॉर्मूला आपको याद रखना है, वो फॉर्मूला क्या है, D is equal to H into cot theta 1 minus cot theta 2।
ये, ये जो है एक रामबाण फॉर्मूला है और इस फॉर्मूला से मैं आपको बता देता हूँ कि आपका 40% क्वेश्चन जो है ट्रिग्नोमेट्री का, इस हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन इस फॉर्मूला से ही सॉल्व होगा। तो ये कोई बहुत बड़ी फॉर्मूला नहीं है। डी का मतलब हो गया ये डी डिस्टेंस और एच जो है आपका ये हाइट है, कॉट थीटा वन और कॉट थीटा टू, ये आपका थीटा वन रहेगा और एक थीटा टू रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ऐसे करना है। लेकिन यही एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, अगर ये बबुआ यहाँ है, सपोज यहाँ से देख रहा है, <clears throat> तो यहाँ से देखने के बाद इसे एक एंगल यहाँ दिखेगा, एक एंगल यहाँ दिखेगा। अब दोनों में डिफरेंस क्या है, ये बबुआ के एक ही साइड है और ये जो है बबुआ के दोनों तरफ है, दाएँ में भी है बाएँ में भी है। तो इस स्थिति में जब हम निकालते हैं डी, इस डी का, तो डी यहाँ पे ये हो गया, ये डी हो गया और ये एच हो गया। तो इसमें डी का फॉर्मूला होता है H into cot theta one plus cot theta two. इसमें हम क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं, ठीक है, थीटा वन और थीटा टू को ऐड कर लेते हैं जब दोनों साइड में होगा, और जब एक ही तरफ होगा तो हम दोनों को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए ये जो डिस्टेंस हम निकाल रहे हैं वो इस डिस्टेंस में से इस डिस्टेंस को घटा कर निकाल रहे हैं, तो ऑब्वियसली ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। इसमें रटने की कोई बात ही नहीं है। इसकी अगर बात करते हैं तो चूंकि इस डिस्टेंस को निकालने के लिए हम इस डिस्टेंस और इस डिस्टेंस दोनों डिस्टेंसों को हम क्या कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, तो जिसकी वजह से यहाँ पे क्या है, ये प्लस है, ठीक है। तो आपको यहाँ निकालना है वैल्यू किसका, अम, एच का वैल्यू निकालना है, डी आपको, सॉरी डी का वैल्यू निकालना है। एच तो दिया है, एच दिया वन ट्वेंटी रूट थ्री, तो डी इज इक्वल टू हो गया one twenty root three into cot theta one. देखिए कॉट थीटा वन का मतलब कॉट थर्टी डिग्री, ये थीटा वन है वही थीटा टू है। कॉट थर्टी का मान क्या होता है, रूट थ्री होता है, और कॉट सिक्सटी का मान होता है वन बाई रूट थ्री, ठीक है। तो यहाँ से आपको मिलेगा one twenty root three into, देखिए रूट थ्री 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 हो जाएगा, थ्री में से एक गया दो, टू बाई रूट थ्री, ये root three root three cancel हो गया, एक सौ बीस दूना दो सौ चालीस, मतलब कि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, टू हंड्रेड फोर्टी मीटर है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर 25 में हम हैं। दोस्तों किस्मत पे रोना आप छोड़ दीजिए, सिर्फ मेहनत कीजिए और आपको सफलता जो है आपके कदमों पे चूमेगी। हमें जो है, हम एक दूसरे को ब्लेम करते रहते हैं कि मैं, हमें इसकी वजह से ये नहीं हुआ, हमें उसकी वजह से ये नहीं हुआ। यदि आप ठान लिए कि हमें करना है तो बस करना है। जिसके अंदर ये जुनून पैदा हो गया उसे कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। In a circle with centre O a diameter A B is produced to point P. मिटा ही देता हूं मैं। दोस्तों आप लोग का साथ चाहिए, आप लोग का साथ अगर मिलेगा तो फ्यूचर में हम इसे डिजिटल बोर्ड में भी कन्वर्ट करेंगे। तो सिर्फ आप लोग साथ दीजिए, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि मैं, मैंने सिर्फ इस वीडियो को बनाने के लिए काफ़ी मेहनत की है और इसके, अ, मैथ के अतिरिक्त मैं, अ, GK की वीडियो भी डाल रहा हूँ, तो उसे भी आप देख सकते हैं। GK में मैं अभी SCIENce and Technology को, अ, पढ़ा रहा हूँ। SCIENce and Technology में मैंने मिसाइल्स वगैरह और सेटेलाइट्स, ये सारे चीज़ों को मैंने कवर किया है। रेडियो एक्टिविटी को मैंने हाल ही में भी फिनिश किया। तो अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। चलिए, in a centre with, in a circle with centre O, देखिए एक सर्कल है जिसका सेंटर ओ है, ये सर्कल है मान लीजिए, इसका सेंटर ओ है। A diameter A B is produced to a point P. एक डायमीटर है ऐसे ए बी, ए बी को प्रोड्यूस किया जाता है। प्रोड्यूस मतलब खींच, खींच दिया जाता है। जब हम प्रोड्यूस करते हैं तो मतलब खींच देते हैं, ठीक है। तो इसको प्रोड्यूस करके पी तक ले गया गया, ठीक। लाइंग आउटसाइड द सर्कल, ये आउटसाइड है, वो सर्कल के बाहर ही है, जब खींचेंगे तो वो सर्कल के बाहर ही जाएगा। And P T is a tangent to the circle at point C on it. देखिए एक टेंजेंट है, टेंजेंट क्या है, ऐसे इसको टेंजेंट बोलते हैं। जब कोई लाइन सर्कल को छू कर निकल जाए, मतलब टच करके, है ना, तो उसे हम टेंजेंट बोलते हैं। टेंजेंट टच करके निकल जाना। तो यहाँ पे ये जो पीटी है एक टेंजेंट है जो सर्कल को सी पे क्या करता है, टच करता है। Angle B P T is equal to 36।
बी पी टी मतलब ये वैल्यू दिया है आपको 36 degree. Then what is the measure of B C P? तो देखिए बी सी, बी सी पी इसका वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है, ये वैल्यू, ये वाला वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे कि टेंजेंट और रेडियस के द्वारा जो एंगल सबटेंड होता है वो 90 डिग्री होता है। जब सेंटर और टेंजेंट के जो, जो टच पॉइंट है उसको जब मिलाते हैं तो 90 डिग्री का एंगल बनाता है। तो इसको जब हम यहाँ से मिलाएंगे तो ये पूरा यहाँ से यहाँ तक जो है ये 90 डिग्री होगा, ठीक है ना। पूरा एंगल टेंजेंट के साथ पूरा एंगल कितना बनाएगा, 90 डिग्री का बनाएगा। अब समझिए ये रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो जब ये एंगल अगर x मानते हैं, ये वाला एंगल देखिए समझिएगा, इस एंगल को, इस एंगल की मैं बात कर रहा हूँ, इस एंगल को अगर हम x मानते हैं तो ये एंगल भी कितना होगा, x हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? क्योंकि जब दो साइड्स बराबर हैं तो उनके द्वारा जो एंगल सबस्टेंड होंगे बेस पे वो इक्वल होंगे। उसके अतिरिक्त यहाँ पे जब ये x है और पूरा 90 है तो ये एंगल कितना होगा, 90 माइनस एक्स होगा कि नहीं? पूरा 90 है और यहाँ से यहाँ तक x है तो ये 90 माइनस एक्स हो गया। अब समझिए इस ट्रायंगल में देखिए सी बी पी में एक ट्रायंगल आपको इस तरह का दिख रहा होगा, ऐसे ये थोड़ा सा ऐसे बढ़ा हुआ है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे पी है और ये सी है। ये एंगल x दिया है, ये एंगल 36 है और ये जो एंगल है वो 90 माइनस एक्स है। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ दिख रहा होगा, एक्सटर्नल एंगल। एक्सटर्नल एंगल का जो वैल्यू होता है वो अन्य जो दो एंगल होते हैं ट्रायंगल के उसके सम के बराबर होता है। मतलब इस x का जो वैल्यू है इन दोनों के सम के बराबर होगा। तो हम लिख सकते हैं x is equal to thirty six plus ninety minus x. तो यहाँ से x x to x हो जाएगा, ये हो गया आपका सिक्स बारह सिक्सटी थ्री डिग्री। ये x का वैल्यू कितना आ गया, 63 डिग्री। हमें क्या निकालना है, BCP, हमें BCP निकालना है। तो BCP कौन है, BCP ये वाला है, मतलब 90 माइनस एक्स है। तो 90 में से 63 घटा दीजिए, 90 में से 63 घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, 27 हो जाएगा। तो 27 आपका राइट आंसर हुआ। चलिए आगे आते हैं। चलिए देखिए the area of, next question है हमारा, the area of three adjacent faces of a cuboidal tank are 3 metre square, 12 metre square and 16 metre square. देखिए क्यूबॉइडल टैंक है, मतलब इस तरह का एक टैंक है ऐसे, इस तरह का कोई टैंक है, क्यूबॉइड आकार का टैंक है, और उसके सभी फेसेस जो three faces different different faces होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फेसेस कौन कौन होंगे? सपोज मान लीजिए ये एक कमरा है, एक नीचे फेस होगा, एक ऊपर फेस होगा, दो हो गया, एक उधर होगा, एक इधर होगा, चार हो गया, एक इधर होगा, एक इधर होगा, तो टोटल छः हो गया। लेकिन छः में से जो तीन फेसेस होते हैं वो यूनिक होते हैं, एक फर्श और ऊपर, ये दोनों तो एक जैसे हैं, दोनों का एरिया इक्वल होता है। ये दोनों फेसेस जो होगा आमने सामने का ये होगा इक्वल, और एक इधर का दोनों का, मतलब थ्री फेसेस इसके यूनिक होते हैं। तो जो थ्री फेसेस हैं आपके, एक ये हो गया फेसेस, एक यहाँ पे हो गया फेस, और एक जो है आपका ये वाला फेस हो गया। तो थ्री फेसेस यूनिक रहेंगे, उसका एरिया दिया है। तो देखिए एक L B is equal to होता है थ्री मीटर स्क्वायर दिया है, एल बी होगा, एक बी एच है, बी एच आपका कितना दिया है ट्वेल्व, और L H, L H is given sixteen metre square. तो देखिए इन तीनों को अगर मल्टीप्लाई हम करेंगे, ये आपको दिया है L B is equal to three, B H equal to twelve, L H equal to sixteen. तीनों का अगर सरफेस एरिया दिया मतलब एल बी दिया है, बी एच दिया है, एल एच दिया है, क्योंकि इसका, इसका अगर सरफेस एरिया आप निकालोगे तो ये एल है और ये कितना एच है, तो एक एल एच हो जाएगा। अगर इसका फर्श का अगर, अगर आप निकालोगे तो ये क्या है, एक बी है तो एल बी हो जाएगा, एक एल बी हो जाएगा, तो उसी तरह से एक एल एच होगा, तो तीन तीन करके दो होंगे, ठीक है। तो अ-, इन तीनों का अगर हम, इन तीनों का अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं इन तीनों को, तो हमें क्या मिलेगा, देखिए ये एल स्क्वायर हो जाएगा, बी स्क्वायर एच स्क्वायर हो गया, अब इधर हो गया आपका थर्टी सिक्स इंटू सिक्सटीन, तो L B H is equal to हो गया six into four that is twenty four, ठीक है। ये आपका एल बी एच आ गया ट्वेंटी फोर, ठीक। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, the capacity of the tank in litre is. देखिए टैंक का कैपेसिटी निकालना है हमें, तो एक सेंटीमीटर क्यूब में एक हज़ार लीटर होता है, आप याद रखिएगा एक centimetre cube is equal to one thousand litre, ये आपको याद रखना है। तो ये सारा सेंटीमीटर क्यूब में है, ये भी है, तो यहाँ भी सेंटीमीटर क्यूब में, ये स्क्वायर में था क्योंकि एरिया था, ये यहाँ पे वॉल्यूम है तो क्यूब में हो गया। तो 24 सेंटीमीटर क्यूब है, एक सेंटीमीटर क्यूब में 1000 लीटर, तो 24 सेंटीमीटर क्यूब में 24,000 लीटर, तो इसे लीटर में चेंज करना था, इसलिए 24 सेंटीमीटर क्यूब में हो गया आपका 24,000 लीटर्स। तो ये हो गया आपका राइट आंसर। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए the mark price of a article is 40% above is cost price.
The mark price of an article is 40% above its cost price. देखिए एक कॉस्ट प्राइस है, एक मार्क प्राइस है। तो कॉस्ट प्राइस अगर हम 100 मान लेते हैं, कॉस्ट प्राइस को क्या मान लेंगे 100, तो मार्क प्राइस हमारे, हमारा क्या हो जाएगा 140, क्योंकि ये 40% क्या है, ज़्यादा है। If selling price is 73.5% of the mark price then the profit percent is what. देखिए सेलिंग प्राइस जो है वो इस, अ, मार्क प्राइस का 73.5% है। देखिए इसका 73.5% है, 140 का 73.5% क्या है, सेलिंग प्राइस है, ये सेलिंग प्राइस इसका है। तो 73.5% कितना होता है आपका 147/2, ये होता है 147/2, है ना। तो ये 200 हो जाएगा, परसेंट है तो ये 10 से 10 कैंसिल होगा, 2 से 7 टाइम्स में आपका हो गया 147 इंटू सेवन। अगर 7 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 49 4 2 3 10, मतलब दस सौ उनतीस, दस सौ उनतीस बाई टेन मीन्स एक सौ दो पॉइंट नौ। ये आपका क्या आ गया, सेलिंग प्राइस आ गया। क्या आया सेलिंग प्राइस, one hundred two, one hundred two point nine. अब 102.9 आपका सेलिंग प्राइस है और कॉस्ट प्राइस आपका 100 है, तो कितना का आपको प्रॉफिट हो रहा है, 2.9% का, तो 2.9% आपका हो गया प्रॉफिट। यही हो गया आपका आंसर। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। दोस्तों यदि कुदरत हमें सब कुछ दे दिया होता तो हमें अगर स्ट्रगल करने का ये मौका नहीं मिला होता तो ये दुनिया ही समाप्त हो जाती। इसलिए कुदरत हमें उतना ही देता है, बाकी हमें अपने से अचीव करना पड़ता है, और जो हम अचीव करते हैं, जो हम गेन करते हैं, वही हम होते हैं, वही हमारा अस्तित्व होता है। तो इसलिए हमें अपने लाइफ में हमेशा पूरे ज़िंदगी कुछ ना कुछ अचीव करते रहना चाहिए। जिस दिन अचीव करना बंद हो जाएगा उस दिन हमारा लाइफ समाप्त हो जाएगा, उस दिन हमारा जीने का जो है, अ, जो जीने का जो महत्व है वो ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो पूरा लाइफ हमें कुछ ना कुछ अचीव करते रहना है। और सफलता असफलता तो खैर होने और नहीं होने की बात है। बहुत सारे लोग हैं जो मेहनत करते हैं लेकिन कभी-कभी वो असफल हो जाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जिस क्षेत्र में वो मेहनत किए हैं अगर असफल हुए हैं तो वो अन्य क्षेत्र में भी असफल होंगे। ठीक है, तो हमें इन सब चीज़ों से डरना नहीं है, आगे बढ़ते रहना है, तैयारी करना है और रोशन करना है। The graph of the equation three x minus twenty y is equal to two, three x minus twenty y is equal to two, देखिए दिया है eleven x minus five y is equal to eleven x minus five y is equal to, ये आपका दिया है माइनस सिक्सटी वन। ये दोनों एक दूसरे को ए और बी पे इंटरसेक्ट करते हैं, ए और बी पे, ठीक है। तो what is the value of a square plus b square minus a b, देखिए ये हमें वैल्यू निकालना है, a square plus b square minus a b into a square minus b square plus a b. ये हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है, जहां ए और बी क्या है, ये दोनों इक्वेशन जहां पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं। तो इंटरसेक्ट करने का मतलब कि वो एक्स और वाई के बराबर ही है। ए और बी क्या है, ए और B is nothing but x and Y. तो हमें एक्स और वाई का वैल्यू निकालना होगा। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, तो इसमें 11 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, इसमें 3 से कर लेते हैं। तो इसे कीजिएगा तो ये हो गया आपका थर्टी थ्री एक्स और ये हो गया two hundred twenty y is equal to twenty two. और अगर इसे हम करेंगे 3 से तो thirty three x minus fifteen y is equal to, ये हो गया आपका थ्री सिक्स थ्री जा एटीन माइनस वन एटी थ्री। ठीक है, अब हम इसे सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, माइनस प्लस, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस माइनस कैंसिल होगा। अब यहाँ पे देखिए थर्टी थ्री फिफ्टीन हो गया, three x minus twenty y is equal to two. Okay, तो टू ट्वेंटी वाई और ये फिफ्टीन वाई है, तो माइनस जब करोगे आप तो टू ट्वेंटी में से फिफ्टीन गया तो पाँच, टू हंड्रेड फाइव बचेगा ना। चलिए टू हंड्रेड फाइव बचेगा, ये माइनस में y is equal to one eighty three plus twenty two, ये कितना हो गया फाइव और जीरो टू हंड्रेड फाइव। देखिए ये कैंसिल हो गया, y इज इक्वल टू हो गया माइनस वन, ये ईजिली कट गया, y का वैल्यू हमें माइनस वन मिला। तो जब y का वैल्यू माइनस वन आप यहाँ पे रखोगे तो कितना हो जाएगा देख लीजिए, ये हो जाए हो जाएगा कितना ट्वेंटी प्लस में हो जाएगा और उधर जाएगा तो क्या होगा एटीन, क्योंकि देखिए ये प्लस हो गया है माइनस वन के वजह से, और उधर गया तो हो गया टू माइनस ट्वेंटी मीन्स एटीन, और थ्री से एटीन कटेगा सिक्स टाइम्स में, तो एक्स का वैल्यू आपको मिल गया सिक्स, एक्स का वैल्यू सिक्स मिला। अब एक्स का वैल्यू सिक्स मिला मीन्स ए का वैल्यू है, तो ए और बी आपके पास कितना है सिक्स और माइनस वन है, ठीक। अब यहाँ पे रख दीजिए, थर्टी सिक्स हो गया, ये वन का स्क्वायर वन हो गया, माइनस ये सिक्स हो जाएगा, इंटू ए स्क्वायर हो गया आपका थर्टी सिक्स माइनस वन माइनस, देखिए ये प्लस ए बी है ना तो ये माइनस हो जाएगा। ए बी अगर यहाँ करेंगे तो सिक्स इंटू माइनस वन ये हो गया प्लस वन, ठीक। चलिए इसमें सब प्लस रहेगा और यहाँ पे हो गया माइनस सिक्स। तो इस तरह से हम वैल्यू मैंने पुट कर दिया है, ए का जगह पे सिक्स और बी की जगह पे माइनस वन, तो ये हमें वैल्यू मिलेगा। तो ये हो गया फोर्टी थ्री इंटू सेवन जाएगा तो कितना बचेगा, ट्वेंटी नाइन, ठीक है। चलिए तो थर्टी वन बाई फोर्टी वन, नीचे फोर्टी वन है मतलब ए का वैल्यू सिक्स है तो थर्टी सिक्स हो गया, बी का स्क्वायर हो गया, ये हो गया फोर्टी थ्री, ये हमने y का वैल्यू माइनस वन लाया ना, चलिए y का वैल्यू आ गया माइनस वन, माइनस वन अगर रखेंगे यहाँ पे हम तो प्लस ट्वेंटी हो गया, ये उधर गया, अच्छा अच्छा अच्छा, तो दोनों माइनस सिक्स है, यहाँ पे x का वैल्यू माइनस सिक्स आएगा, सॉरी। तो जब माइनस सिक्स आप रखोगे दोनों वैल्यू आपके माइनस सिक्स है, माइनस सिक्स और माइनस वन है, है ना। तो ये तो ए का स्क्वायर अगर करोगे तो ये माइनस सिक्स का स्क्वायर तो थर्टी सिक्स ही होगा, ये भी प्लस में होगा, लेकिन यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे माइनस हो जाएगा क्योंकि A B is equal to क्या होगा, माइनस माइनस प्लस ऑलरेडी होगा और पहले से भी माइनस है, तो यहाँ हम सिक्स लिखना है, ठीक है। यहाँ पे हो गया आपका थर्टी सिक्स माइनस वन और ये हो गया प्लस सिक्स, तो हो गया आपका thirty one by forty two, sorry forty one, thirty one by forty one. So this is the right answer, ठीक है। ऐसे बनाते हैं इस क्वेश्चन को। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बिल्कुल आसान मेथड से हम इसे बनाएंगे। वक्त लगेगा पर संभल जाऊंगा, ठोकर से गिरा हूं, समझ रहे हैं ना। वक्त लगेगा पर संभल जाऊंगा, ठोकर से गिरा हूं, अपनी नज़र से नहीं गिरा हूं, समझे। जिस दिन आप अपनी नज़र से गिर जाओगे उस दिन आप लाइफ में कभी कुछ नहीं कर सकते।
लोग ठोकर से गिरते रहते हैं, ठोकर से गिरना ही हमारा ज़िंदगी में आगे बढ़ने का एक क्या होता है, मुकाम होता है। हम जब अपने लक्ष्य को पाने के लिए आगे बढ़ते हैं तो कई ठोकरें आती हैं, ठीक है। तो अपने लक्ष्य से नहीं गिरना है कभी, अपने नज़रों से नहीं गिरना है कभी, ठोकर से चाहे कितनी बार क्यों ना गिर जाए। तो चलिए आते हैं, देखते हैं one by cos theta minus one by sine theta. मैं इसे रब कर देता हूँ। देखिए one by cos theta minus one by sine theta plus one by cosec theta minus cot theta, मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ, minus one by sec theta plus tan theta, minus one by sec theta plus tan theta. देखिए ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसे बनाने का कई तरीके हो सकते हैं। आप theta is equal to forty five degree भी आप रख सकते हो, तो 45 डिग्री रख के भी बना सकते हो, उससे भी बनेगा, लेकिन इसे उससे आसानी से बनाया जा सकता है, रूल से बन जाएगा। देखिए cosec square theta minus cot square theta one होता है, ये आपको पता है, और sec square theta minus tan square theta one होता है। अगर इस पार्ट को रेशनलाइज कर दें, आप cosec theta plus cos theta से ऊपर नीचे अगर मल्टीप्लाई करोगे तो ये जो वैल्यू है आपको मिलेगा, नीचे का तो वन हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा आपको cosec theta plus cot theta, ठीक है, माइनस, इसमें जब रेशनलाइज करोगे तो माइनस से हम रेशनलाइजेशन करते हैं तो उसके ऑपोजिट साइड से मल्टीप्लाई करते हैं, तो sec theta minus tan theta से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे हो जाएगा sec square theta minus tan square theta, जो कि क्या होता है वन होता है, और ऊपर हो गया आपका sec theta minus tan theta. तो जब माइनस इधर पहले से भी है तो सेक थीटा ये हो जाएगा प्लस टेन थीटा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। उसके बाद इसको हम लिख सकते हैं क्या, cosec theta, cosec theta plus इसको हम लिख सकते हैं सेक थीटा, ठीक। अब देखिए cosec theta cosec theta cancel हो जाएगा, sec theta sec theta cancel होगा, आपको बच गया क्या, cot theta plus tan theta. तो कॉट थीटा को लिख सकते हैं sine theta, sorry cos theta by sine theta, और टेन थीटा को लिख सकते हैं sine theta by cos theta. तो ये cos theta cos theta cos square theta हो गया, अब इधर साइन स्क्वायर हो गया, तो दोनों मिलके वन हो जाएगा और नीचे बचेगा sine theta into cos theta. तो ये आपका राइट आंसर हो गया। तो ऐसे भी बना सकते हैं। अगर आप forty two, forty five degree अगर वैल्यू रखते हैं तो उससे भी ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। देखिए कैसे, अगर आपने 45 रखा तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा, देखिए इसका वैल्यू अगर वन बाई रूट टू रखेंगे, यहाँ पे भी वन बाई रूट टू हो जाएगा। तो ये दोनों तो क्या हो गया, कैंसिल हो गया, क्योंकि हमने थीटा 45 लिया और 45 में दोनों का वैल्यू क्या होता है, इक्वल होता है। तो इस पार्ट को तो हम हटा देंगे ऐसे, ये पार्ट हमारा क्या हो गया, हट गया। अब हमें इस पार्ट को देखना है, इस पार्ट में क्या है, थीटा हमने 45 रखना है। तो 45 जब रखिएगा थीटा तो कॉसेक 45 का वैल्यू होता है रूट टू और कॉट 45 का वैल्यू होता है वन। तो ये हो गया आपका one by root two minus one, ठीक है, प्लस उसी तरह से यहाँ पे अगर देखिएगा, ये माइनस है यहाँ, माइनस सेक थीटा का वैल्यू होता है कितना, रूट टू, सेक पैंतालीस का वैल्यू कितना होता है, रूट टू, तो root two one by root two plus one. यहाँ पे भी आप रूट टू माइनस वन और root two plus one LCM ले लीजिए, तो ये रूट टू प्लस वन ऊपर आ जाएगा ऐसे, और ये रूट टू माइनस वन तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये रूट टू से root two cancel, two by, देखिए टू बाई, देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी है यहाँ, तो A square minus B square, तो टू का स्क्वायर टू, रूट टू का स्क्वायर टू हो जाएगा और वन का स्क्वायर वन होगा, तो टू माइनस वन वन हो गया, नीचे हो गया वन, आपका टू आ गया। अब ऑप्शन में बहुत सारा ऑप्शन दिया है, sec theta into cosec theta, sine theta into tan theta. देखिए sine theta into tan theta तो होगा ही नहीं, क्योंकि साइन थीटा अगर 45 रखिएगा तो वन बाई रूट टू आ रहा है, जबकि हमको कितना आना चाहिए, टू आना चाहिए। कॉसेक इंटू कॉट भी नहीं होगा, क्योंकि कॉसेक तो रूट टू होता है और कॉट वन होता है, तो रूट टू मिल गया। और थर्ड नंबर में दिया है sine theta into, fourth number में sine theta into cos theta दिया है, तो one by root two into one by root two, ये होता है वन बाई टू, जबकि हमें लाना है टू, तो सिर्फ फर्स्ट ऑप्शन ही क्या हो रहा है, सेटिस्फाई हो रहा है। फर्स्ट ऑप्शन आपका है sec theta into cosec theta, sec theta का वैल्यू होता है रूट टू और कॉसेक थीटा का भी वैल्यू होता है रूट टू, ठीक है। तो ये रूट टू और रूट टू मिलके कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। चलिए एक क्वेश्चन और है, in triangle P Q R Q is equal to ninety degree. चलिए चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। दोस्तों हमें काम ऐसा करना चाहिए कि पहचान बन जाए, ऐसा काम करो कि पहचान बन जाए, ऐसा चलो कि निशान बन जाए, ठीक है। ऐसा काम करो कि पहचान बन जाए और ऐसा काम, अ, चलो कि निशान बन जाए। जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, जिंदगी ऐसा जियो, जिंदगी ऐसा जियो कि मिसाल बन जाए, ठीक है। तो हमें काम ऐसा करना चाहिए कि पहचान बन जाए, हमें चलना ऐसा चाहिए कि निशान बन जाए। जिंदगी तो हर कोई जी लेते हैं, जिंदगी ऐसा जियो कि मिसाल बन जाए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। In triangle P Q R angle Q is equal to ninety degree, cot R is equal to one by three. देखिए पी क्यू आर में Sorry Q is equal to ninety है, तो हमें राइट एंगल बनाना है, P Q R, Q is equal to ninety। फिर दिया है cot R is equal to one third, cot R, देखिए ये कॉट का वैल्यू दिया है, cot R is equal to one by three. देखो यहाँ पे आर है मतलब इस एंगल की बात कर रहा है। कॉट थीटा क्या होता है, बी बाई पी होता है, बी बाई पी मतलब ये बी है आपका, बी का वैल्यू वन है, पी का वैल्यू कितना है, ये ये कितना है, थ्री है, ठीक है। चलिए अब हम इसका वैल्यू निकाल लेते हैं क्योंकि जरूरत पड़ेगा। तो थ्री का स्क्वायर नाइन और वन का स्क्वायर वन, इन मतलब रूट टेन, ये हो गया रूट टेन। हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है सेक पी। देखिए सेक पी, अगर हम यहाँ पे पी लेते हैं सेक पी, तो सेक थीटा क्या होता है, H by B, H by B. तो यहाँ पे जब पी ए है तो एच हो गया आपका इसके लिए ये वाला वन, तो one H by B, sorry sec theta क्या होता है, एच बाई बी, तो एच तो पहले ये रूट टेन हो जाएगा, एच हमेशा वही रहता है, चेंज नहीं होता है। उसके बाद एच बाई बी, बी का वैल्यू वन है, into cos R plus sine P, cos R, देखिए कॉस थीटा होता है पी बाई एच, तो आर हमको यहाँ पे लेना है, तो पी, पी कितना है, पी आपका थ्री है, ये थ्री है और एच है रूट टेन, तो three by root ten plus उसके बाद साइन पी, साइन पी का वैल्यू क्या होता है, पी बाई एच, तो पी आपका वन है, ये ये पी हो गया ना, और एच हो गया वन बाई रूट टेन, तो one by root ten by cosec R. देखिए कॉसेक आर, कॉसेक आर कहाँ होगा, देखिए ये है आर यहाँ पे, साइन आर का होता है पी बाई एच होता है, तो पी बाई एच कितना है, थ्री बाई रूट टेन, लेकिन कॉसेक है तो रूट टेन बाई थ्री लिखेंगे, root ten by three plus into है sine R into sine R, sine R का वैल्यू देखिए ये साइन आर लिखना है, तो साइन साइन आर क्या होता है, पी बाई एच, तो पी आपका थ्री है और एच रूट टेन है, तो three by root ten minus cosec P, cosec P इस पे आइए, cosec theta P by H होता है, तो पी हो गया यहाँ पे वन और एच हो गया रूट टेन, तो उल्टा लिखेंगे हम क्योंकि कॉसेक है, ये साइन का मैंने बताया पी बाई एच, तो एच बाई पी होता है, तो root ten by root ten by one, इसे सॉल्व कर लेंगे। देखिए ये हो जाएगा root ten into four by root ten, ठीक है, बाई ये रूट टेन से रूट टेन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे आ गया root ten by three into, ये देखिए इसको अगर करिएगा आप रूट टेन अगर एलसीएम लेते हैं तो ये थ्री हो जाएगा, माइनस हो जाएगा टेन, रूट टेन से रूट टेन कैंसिल, आपका बचा फोर बाई वन और नीचे कितना बचा, ये बचा माइनस सेवन बाई थ्री, तो इसे हम लिख सकते हैं four by one into three by seven, ये माइनस में रहेगा, मीन्स ट्वेल्व बाई सेवन, ठीक है।
तो ये हो गया आपका। तो हमने 20 से लेकर के 30 तक क्वेश्चन को किया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम 32, 31 से 40 तक करेंगे।